नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Namrata और आप सभी लोगों का Beauty tips Namrata channel पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपनी फटी एड़ियों से? दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग अपने चेहरे पर तो ध्यान देते हैं, लेकिन अपनी पैरों में, हाथ पर ध्यान नहीं देते हैं। तो इसलिए क्या होता है कि हमारी एड़ियां फटने की शिकायत हो जाती है, क्योंकि जिस चीज़ का हम केयर नहीं करेंगे वही चीज़ बेकार हो जाती है। तो अगर आप भी परेशान हैं अपनी फटी एड़ियों से, तो आज मैं आपको एक ऐसा सरल घरेलू उपाय बताऊंगी। इस उपाय से आपकी जो एड़ियां हैं वो बिल्कुल नरम, मुलायम, कोमल, सॉफ्ट और सुंदर हो जाएंगी। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में बेल का आइकन है, प्लीज आप उसे जरूर प्रेस करना, साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करना। इससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। तो दोस्तों, नुस्खा तैयार करने के लिए सबसे पहली सामग्री लेनी होगी आलू। आलू को मैंने पहले से ही अच्छे से पानी से साफ कर लिया था। अब इसका हम आलू का निकाल देंगे छिलका। दोस्तों, मैं जो सामग्री बता रही हूँ सारी सामग्री आपको अपने घर पर ही मिल जाएगा और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। आप इसे ज़रूर ट्राई करना, आप खुद ही देखेंगे, कुछ दिन के प्रयोग से आप देखेंगे आपकी एड़ियाँ नरम, मुलायम और सुंदर होने लगी हैं। तो चलिए, यहाँ पे मैंने आलू का छिलका निकाल दिया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इस आलू को ग्रेट कर लेंगे इस तरीके से। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी बना सकती हैं। तो आप इस तरीके से इसको ग्रेट कर लीजिए और ग्रेट करने के बाद में हमें इसका जूस चाहिए। आप सभी लोग जानते हैं कि आलू में होता है स्टार्च, जो कि हमारी फटी एड़ियों को सही करने में मदद करेगा। अब इसके बाद में क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने आलू को ग्रेट कर लिया है। अब इसके बाद में हम इसका जूस निकाल लेंगे। जूस निकालने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी लिया है और इस पर हम डाल देंगे कपड़ा। आप अगर कपड़े में इसका जूस निकालें तो कपड़े से निकाल लें, अदरवाइज आप छन्नी से भी निकाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कपड़े में डाल दिया है आलू ग्रेट किया हुआ। अब इसका हम जूस निकाल लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से आप इसका जूस निकाल लेना। दोस्तों, इससे अच्छी शुद्ध चीज़ आपको कहाँ मिलेगी। आप जब शुद्ध चीज़ों को यूज करेंगे तो आप खुद देखेंगे कि आपको कितनी जल्दी फ़ायदा मिलेगा। तो ये देखिए, करीबन मैंने एक चम्मच आलू का जूस निकाल लिया है और आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा भरपूर मात्रा में स्टार्च है। ये देखिए, चम्मच से नापेंगे तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच आलू का जूस लिया है। अब इसके बाद में हम इसमें दूसरी सामग्री डालेंगे, वो है दोस्तों नींबू, यानी कि लेमन। नींबू में होता है साइट्रिक एसिड, जो कि सफाई करने में बहुत तेज़ी से मदद करता है, क्लीन करता है। तो हम क्या करेंगे, इस नींबू को भी पानी से धो लेंगे और इसके बाद में हम इसमें से आधा नींबू ले लेंगे और आधे नींबू का जूस हम इसी आलू के जूस में डाल देंगे। ये देखिए, दोस्तों, आप सब जानते हैं कि नींबू मैल को भी साफ करता है, साथ ही साथ आपकी कटी फटी एड़ियों को भी सही करेगा। तो चलिए, यहाँ पे मैंने नींबू का जूस डाल दिया है और हम छिलके को रख देंगे और उसके बाद में हम इसमें तीसरी सामग्री डालेंगे, वो है दोस्तों नमक। आप जो सब्जी वगैरह में नमक यूज करते हैं तो आप यहाँ पे नमक ले लीजिए चौथाई चम्मच। अब इसके बाद में हम इसमें क्या डालेंगे, इससे पहले हम करेंगे इसको मिक्स। इसके बाद हमें एक सामग्री और डालनी है। दोस्तों, आप इस नुस्खे को जरूर ट्राई करना, आप देखेंगे आपकी फटी एड़ियां भी सही होंगी, साथ ही साथ आपके जो पैर है, एड़ियां है, सारी पैर एड़ियां चमकने लगेंगी, यानी कि बहुत सुंदर खूबसूरत दिखने लगेंगी। अब इसमें हम डालेंगे कोलगेट पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने व्हाइट वाला कोलगेट पेस्ट लिया है, तो आप पेस्ट ले लीजिए और इसमें डाल करके अच्छे से आप मिक्स कर दीजिए सभी सामग्री को। दोस्तों, आप इस नुस्खे को जब पहली बार ही यूज करेंगे, रिजल्ट आप खुद देखेंगे मात्र पहली बार में ही। आप देखना ये बहुत ही ज़्यादा गजब की चीज़ है, आपको तुरंत इसका रिजल्ट देन देयर देखने को मिलेगा। तो चलिए, यहाँ पे नुस्खा हमारा बन करके पूरा तैयार हो चुका है। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, नींबू का ये छिलका जो है, नींबू का छिलका हमें ले लेना है। अब इस छिलके में इस पेस्ट को लगा देना है और लगा करके आप अपनी एड़ियों पर इस तरीके से मसाज करें। ये देखिए, नींबू को थोड़ा हम खोल दे रहे हैं इस तरीके से, ये देखिए, क्योंकि अभी नींबू के अंदर रेसे हैं, जूस है थोड़ा सा, तो वो भी एड़ियों को साफ करने में मदद करेगा। तो आप क्या करें, इस तरीके से नींबू के छिलके में इस जूस को लगाइए, इस पेस्ट को लगाइए और लगा करके इससे मसाज करिए। मसाज आपको करना है 10 मिनट। 10 मिनट तक आप लगातार सर्कुलर मोशन में मसाज करिए अपने एड़ियों का, अपने पूरे पैर का। आप देखना कैसे आराम मिलता है, अद्भुत आराम मिलेगा चमत्कारिक तौर से। तो इसमें आप 10 मिनट तक बराबर मसाज करिए और मसाज करने के बाद में आप क्या करें, इस पेस्ट को अपनी एड़ियों में लगा दें। ये देखिए, इस तरीके से आप 5 मिनट के लिए इस पेस्ट को लगा दें, यानी कि छोड़ दें पेस्ट को लगा करके, और उसके बाद में एक सिंपल यानी कि नॉर्मल पानी से आप अपनी एड़ियों को साफ कर लें। चाहे तो आप गुनगुने पानी से भी साफ कर सकते हैं, चाहे तो आप नॉर्मल पानी से भी साफ कर सकते हैं, बस ठंडा पानी मत लेना। बस आप इतना कर लेना, कुछ दिन आप उपयोग करिए इस नुस्खे का। कुछ ही दिनों के प्रयोग से आप अपनी फटी एड़ियों से छुटकारा पा सकेंगी और आपकी एड़ियां सुंदर खूबसूरत मुलायम हो जाएंगी। आप मन मुताबिक अपनी सैंडल पहनिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ साथ नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।